करती हूँ इस कोरोना की महामारी में आप और आपका परिवार स्वस्थ और सुरक्षित है। मैं क्राफ्ट टीचर हूँ, पूजा टीचर। देखो, क्राफ्ट में हम हमेशा नई नई चीज़ें सीखते हैं, चाहे वो बनाना हो, मतलब कुछ नया नया चीज़ बनाना हो, या चाहे टीचर हमें अपने आजू बाजू में जो कुछ नया होता है उसके बारे में आपको बताती है, तो हमेशा आपको नई नई चीज़ें सीखने को मिलती है। वैसे ही आज हम कुछ नया जानने वाले हैं। देखो, पिछले हफ्ते हम लोगों ने पिगी बैंक बनाया था, पैसे रखने वाली छोटी सी बैंक। आज हम कुछ नया सीखेंगे, वो टॉपिक है natural disaster यानी प्राकृतिक आपदा। अब इसके लिए मैं आपको थोड़ा वीडियो और कुछ चित्र दिखाऊंगी, वो आपको देखना है। देखो, हमारे आज का टॉपिक का नाम है प्राकृतिक आपदा। आपने कभी ये वर्ड सुना है क्या? ये आपदा मतलब क्या होती है? तो देखो, अभी हम इसके बारे में जानेंगे। आपदा का अर्थ होता है अचानक होने वाली विध्वंसकारी घटना, जिससे व्यापक भौतिक क्षति, जान माल का नुकसान होता है। यानी आपदा है वो अचानक आती है, वो कुछ बता के नहीं आती है, और जिससे विध्वंसकारी घटना यानी वो सब विनाश कर देती है, और विनाश होने के बाद व्यापक भौतिक क्षति, जान माल का नुकसान होता है, यानी मनुष्य की हानि होती है। उसके साथ उसका जो समझो घर, भौतिक यानी क्या, हमारा घर, घर के अंदर जो सामान है उस सभी चीज़ों का नुकसान होता है। अब ये जो आपदा आती है ये दो प्रकार से आती है। एक तो नेचुरल यानी प्राकृतिक आपदा होती है और दूसरी होती है मैन मेड यानी इंसान ने बनाई हुई। तो दो तरह की आपदा है, उससे हम उसमें से हमें आज natural disaster यानी प्राकृतिक आपदा के बारे में सीखना है। वापस बोलती हूँ, प्राकृतिक आपदा यानी natural disaster.
अब देखो, ये जो आज का हमारा टॉपिक है प्राकृतिक आपदा, इसमें कौन कौन सी आपदा आती है? इसमें भूकंप, जंगलों में आग लगना, आंधी, बाढ़, मूसलाधार बारिश, बिजली का गिरना, हिमस्खलन, भूखल, ज्वालामुखी, सुनामी, चक्रवाती तूफान और बादल फटना, और और भी बहुत सारे हैं, लेकिन ये जो है ये मेन है। तो इन इतने सारे प्राकृतिक आपदा है, इसमें से आज हम सिर्फ दो आपदा के बारे में देखने वाले हैं। सबसे ऊपर जो है भूकंप और जंगलों में आग, इन दोनों के बारे में आज हमें सीखना है। देखो, यहाँ पे आपको कुछ चित्र दिखाई दे रहे हैं। क्या मुझे कोई बता सकता है, कोई बच्चा बता सकता है कि ये चित्र में हमें क्या दिखाई दे रहा है? सबको दिखाई दे रहा है ये चित्र? हाँ, देखो, इसमें इमारतें गिर रही है, टूट के गिर रही है और घर भी गिर रहे हैं। क्यों गिर रहे हैं? देखो, वहाँ पे नीचे जमीन दिखाई है और जमीन पे कुछ ऐसे लहरें दिखाई है, कंपन आ रहा है, इसके लिए हम ये घर और इमारतें गिर रही है। दूसरे चित्र में भी देखो, जमीन कट गई है और इमारतें भी गिरने वाली है, उसमें क्रैक दिखाई दे रहा है। तीसरे चित्र में भी घर टूटा हुआ है और जमीन कट गई है और पेड़ भी देखो झुके हुए हैं, गिर रहे हैं। तो इन तीनों चित्र में एक गोष्ट सा ये कॉमन थी, वो क्या थी कि घर, पेड़ और जमीन है। घर गिर रहे थे, जमीन कट रही थी। इसी को क्या कहते हैं? भूकंप। तो जब भूकंप आता है तो जमीन में दरारें आती है, बिल्डिंग में भी दरारें आती है और वो गिर जाती है। अब भूकंप यानी भूखंड, भूखंड में मतलब क्या? जमीन। भूकंप यानी भूखंड पर पृथ्वी के आंतरिक उथल-पुथल पर होने वाले कंपन को भूकंप कहते हैं। देखो, भूकंप यानी भूखंड, जो हमारी जमीन है वो जमीन पर पृथ्वी के आंतरिक उथल-पुथल यानी हमारे पृथ्वी के अंदर कुछ उथल-पुथल होता है, उसके अंदर गैसेस है, मिट्टी है, बहुत सारे देखो आ, ज्वाला भी आती है, वो भी पृथ्वी के अंदर है। तो इन सब की उथल पुथल होने से क्या होता है, कंपन तैयार होते हैं और उन कंपनों से भूकंप आता है। अब देखो यहाँ पे भूकंप को एक चित्र के माध्यम से स्पष्ट किया गया है। ऊपर देखो हमें ग्रीन कलर दिख रहा है, वो हमारी ज़मीन है, और जो रेड कलर में दिख रहा है, ऑरेंज कलर में दिख रहा है, वो ज़मीन के अंदर का हिस्सा है। वहाँ पे एक पिंक कलर का डॉट दिखाई दे रहा है। वो जो डॉट है, देखो यहाँ पे पिंक कलर का डॉट दिखाई दे रहा है, ये पृथ्वी के अंदर का हिस्सा है जहाँ से कंपन होना स्टार्ट हुआ है। और वो जो लहरें हैं, देखो यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे लहरें आ रही है, वो जो तरंग है वो पृथ्वी के ऊपर तक आती है और उससे क्या होता है, पृष्ठभाग हिलना शुरू होता है। अब देखो मेरे पास एक वीडियो है जिससे आपको पता चलेगा कि भूकंप आने पे क्या होता है। वापस देखेंगे एक बार। देखो घर है वो तुरंत नहीं गिरा है और ज़मीन भी तुरंत नहीं कटी है। पहले क्या होता है, हिलना स्टार्ट होता है और हिलने के बाद ज़मीन हिलती है, उसके बाद धीरे धीरे घर हिलने लगते हैं और अगर ज़्यादा भूकंप आए तो ही घर गिरते हैं। तुरंत अगर एक मिनट के लिए भूकंप आएगा हल्का सा तो ज़मीन तो तो तुरंत घर नहीं गिरेंगे। दूसरे वीडियो में देखो घर के अंदर का, घर के अंदर है सोफ़ा दिखाया है, फर्नीचर दिखाया है, कांच की फ्रेम है। और जब भूकंप आता है तो क्या होता है, सारी चीज़ें हिलने लगती है।
जो शेल्फ था, कपाट था, वो भी भूकंप के कारण हिल गया है। ऊपर एक कांच की फ्रेम लगी थी, वो भी हिल गई है और हिलने के कारण वो भी गिर गई है। साइड में एक लैंप दिखाई दे रहा है, वो भी गिरा हुआ है। अब अब हम तीसरे वीडियो में क्या देखेंगे कि ज़मीन में दरारें कैसे आती है। तो अब हमने तीन वीडियो के माध्यम से ये देखा है कि भूकंप आने पे क्या होता है। <clears throat> अब भूकंप अगर आता भी है और आप घर के अंदर है तो आपको क्या करना है? सबसे पहले घबराना नहीं है, क्योंकि जब हम घबराते हैं तो हमारे हाथ से कुछ उल्टा-पुल्टा काम हो जाता है। तो सबसे पहले क्या करना है, घबराना नहीं है, घर के अंदर ही रहे। क्या अगर हम घर के अंदर है और आजू-बाजू में बहुत बस्ती है तो हमें क्या करना है, घर के अंदर सेफ रहना है। घर के अंदर कैसे रहना है ये भी आगे बताया है। समीपस्थ सुरक्षित स्थल की ओर पहुँचे, अपने को ढक ले, मजबूत फर्नीचर के नीचे या दीवारों से दूर खड़े रहे। अगर आप बाहर पहुंच सकते हो और आपके यहाँ पे खाली जगह है तो आपको उस सुरक्षित स्थल की ओर पहुंचना है और खुद को ढक लेना है, क्योंकि जब इमारतें गिरती है, पेड़ गिरता है तो पूरा मिट्टी और धूल हमारे ऊपर आता है, इसके लिए हमें ढक लेना है। मजबूत फर्नीचर के नीचे या दीवारों से दूर खड़े रहना है। जैसे कि हमने वीडियो में देखा था कि अगर हम लोग फर्नीचर के बाजू में खड़े रहेंगे तो वो तो फर्नीचर गिर गया, ज़मीन हिली तो फर्नीचर गिर गया, तो अगर फर्नीचर हमारे ऊपर गिरता है तो हमें नुकसान हो सकता है। इसीलिए हमें फर-, मजबूत फर्नीचर के नीचे और दीवारों से भी थोड़ा सा दूर खड़े रहना है।
जब तक कंपन होता रहे तब तक बाहर नहीं निकले, क्योंकि संभव है कि दरवाजे या सीढ़ियाँ टूट जाए या वे क्षतिग्रस्त हो सकते हैं। देखो, कंपन चालू है तो आप तुरंत बाहर निकलने की, अगर आप अटक गए हो घर के अंदर, अगर आप बिल्डिंग में सबसे ऊपर की फ्लोर पे हो तो आप तुरंत बाहर निकलने की कोशिश ना करें, क्योंकि अगर आप समझो लिफ्ट में आए, लिफ्ट और अगर बीच में ही लिफ्ट बंद पड़ गई तो आप उसमें अटक सकते हो, सांस लेने में तकलीफ हो सकती है। और कभी-कभी क्या होता है, अगर बिल्डिंग हिल रही है, उसमें क्रैक दरारें आ रही है, तो जो सीढ़ियाँ होती है वो भी टूट सकती है। तो आप ना घर के अंदर हो ना घर के बाहर हो, कहीं बीच में अटक गए हो, इसीलिए क्या है, घर में आप सेफ रहते हो। लिफ्ट या एलिवेटर का उपयोग ना करें। जैसे मैंने अभी बताया कि लिफ्ट में अटकने का खतरा बहुत ज़्यादा होता है, फिर सांस लेने में तकलीफ़ होती है, और अगर बिल्डिंग में बहुत ज़्यादा दरारें आती है तो हमें हानि पहुंचने की संभावना बहुत ज़्यादा है। दरवाजे, अलमारियाँ और कांच की खिड़कियाँ, दर्पण के पास खड़े नहीं रहना है। दर्पण यानी क्या? आईना। तो दरवाजे, अलमारियाँ और कांच की खिड़कियाँ, वापस वही बता रहे हैं कि अगर हम इन चीज़ों के बाजू में खड़े रहेंगे तो हमें नुकसान बहुत ज़्यादा हो सकता है। हमें क्या करना है, हमारे घर में अगर कोई टेबल है तो उस टेबल के नीचे हमें झुकना है और उस टेबल के नीचे जाके हमें छिपना है। तो अगर कुछ गिरता भी है तो वो उस टेबल के ऊपर गिरेगा, हमारे ऊपर नहीं गिरेगा। यदि आप बिस्तर पर है वहीं रहिए, अपने सिर को ढकिए, बिस्तर को कस कर पकड़िए। अभी जो चीज़ें मैंने बताई है वही चित्र के माध्यम से यहाँ पे बता रहे हैं। देखो, सबसे पहले ये बताया है कि डरना नहीं है, डरना नहीं है। दूसरा चित्र में use the stair, do not use elevator. अगर आप नीचे की, समझो आप दूसरे तीसरे माले पे है, तो आप अगर आपको अंदाज़ा है कि नहीं अभी हिल रही है तो मैं तुरंत नीचे उतर सकता हूँ, तब भी आपको उतरना है। और उसी समय अगर उतर भी रहे हो तो आपको लिफ्ट का यूज़ नहीं करना है। Get under desk and hold on. आप ऑफिस में हो तो क्या करना है, घर पे हो तुरंत आपको डेस्क के नीचे जाना है और उस डेस्क के पहिए को पकड़ लेना है। Cover your head and neck. आपको अपना सर कपड़े से ढक लेना है। Stay away from utilities wire, जो बिजली के खंभे हैं उनसे भी दूर खड़े होना है, क्योंकि अगर बिजली के खंभे हमारे ऊपर गिर गए तो हमें हानि पहुंचने की संभावना बहुत ज़्यादा है। Do not stand at a doorway, दरवाजे की तरफ खड़े नहीं होना है, दरवाज़ा गिर सकता है। स्टे अवे फ्रॉम यूटिलिटी, ये जो कांच के, stay away from potentially danger object, ये जो है जैसे हमने पहले देखा था कि अगर हम शोकेस के बाजू में खड़े होते हैं या हमारे घर के किचन के यहाँ पे जिस पे हम बर्तन रखते हैं उसके बाजू में अगर हम खड़े होते हैं तो क्या होगा, चक्कू छुरी या उस पे जो बर्तन है वो हमारे ऊपर गिर सकते हैं और वापस हमें हानि पहुंच सकती है। और लास्ट वाले चित्र में दिखाया है कि drive to clear area and avoid bridges. अगर आप गाड़ी से आ, कहीं पे जा रहे हैं उस समय पे भूकंप आता है तो आपको क्लियर एरिया, खाली जगह पे गाड़ी खड़ी खड़ी करनी है एंड अवॉइड ब्रिजेस, जो ब्रिज है उस पे आपको नहीं रुकना है क्योंकि ब्रिज गिरने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। अब हमने देखा कि हम घर के अंदर है तो क्या कर सकते हैं। अब यहाँ पे यदि आप खुले में है, खुले स्थल में है यानी खुली जगह पे है तो हम क्या कर सकते हैं ये बताया है। वृक्ष लाइन, विद्युत लाइन और भवनों आदि से दूर रह के खुले स्थान की ओर जाए। मतलब वापस वही है कि पेड़ हिल सकता है, गिर सकता है, विद्युत लाइन यानी बिजली के खंभे, भवन यानी कोई भी बिल्डिंग, बड़ी बड़ी इमारतें, इनसे दूर खड़े हो, होना है, किसी भी खुले स्थान में जाना है। होर्डिंग्स और लैंपों के गिरने के कारण गलियों से गुजरना खतरनाक हो सकता है। जब तक भूमि का कंपन बंद न हो जाए भूमि पर लेटे रहे। तीसरा है, यदि आप वाहन चला रहे हैं तब हमें क्या करना है। अपने वाहन को इमारतों, वृक्षों और विद्युत लाइनों से दूर खड़ा करना है। पहले ही हमने चित्र में देखा था कि हमारी जो गाड़ी है उसको हमें खुली जगह पे खड़ी करना है। भूमिगत या ऊपरी पुलों से ना गुजरे और न ही वहाँ रुके। आपको लगा कि अभी भूकंप स्टार्ट हुआ है और आप किसी पुल पे फंसे हैं तो आपको क्या करना है, पुल से नीचे आना है। कभी भी पुल के ऊपर खड़े नहीं होना है जिससे खतरे की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। गाड़ी के इंजन को बंद कर दे, वाहन के अंदर ही रहे। मजबूत छत वाले वाहन आपको उड़ते या गिरते पदार्थों से बचाए रखेंगे।
अगर समझो आपको खुली जगह नहीं मिली और आपने रास्ते पे ही गाड़ी खड़ी की है, रास्ते के दोनों तरफ पेड़ है, उस समय अगर क्या होगा, भूकंप आने से अगर पेड़ गिरना स्टार्ट भी होता है और आप गाड़ी के अंदर हो तो क्या होगा, वो जो पेड़ है वो आपकी गाड़ी के ऊपर गिर सकते हैं, तो आपको नुकसान नहीं होगा, गाड़ी को नुकसान होगा। <clears throat> अब देखो, आप बोले कि, कि टीचर हमने तो कभी भूकंप महसूस नहीं किया है, हमने तो कभी देखा नहीं है, लेकिन भारत में भूकंप का खतरा कैसा है ये पांच भागों में हमें दिखाया गया है। उसको जोन वाइज बांटा गया है। जोन एक है, जोन दो, जोन तीन, जोन चार और जोन पाँच। जोन पाँच देखो रेड कलर से दिखाया गया है, जहाँ पे भूकंप का खतरा सबसे ज़्यादा है। वो कहाँ पे है? दिल्ली, कोलकाता, मुंबई और चेन्नई में। अभी आपको पता है क्या कि हम लोग बम्बई में रहते हैं और बम्बई के पड़ोस का ही जिला है पालघर। वहाँ पे हमेशा छोटे-छोटे भूकंप के झटके आते रहते हैं और पालघर ज़िले में हमेशा भूकंप को महसूस किया जाता है। अगर आप न्यूज़ देखोगे तो आपको ये न्यूज़ में हमेशा ये बात आती है। तो आपको हमेशा क्या करना है, आपको अगर सजग होना है तो आपको न्यूज़ देखना ज़रूरी है। उसके पहले उन्नीस सौ तिरानवे में हम लोग महाराष्ट्र ज़िले में रहते हैं, आपको पता है ना, महाराष्ट्र राज्य में रहते हैं। तो महाराष्ट्र राज्य के लातूर ज़िले में खिलारी करके गांव है, उस गांव में तीस सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे में सुबह तीन से चार बजे के दरमियान एक बड़ा भूकंप आया था और लोग तीन से चार मतलब गहरी नींद में थे और अचानक इतना ज़ोर का भूकंप आया कि हज़ारों की तादाद में लोग ज़ख्मी हो गए थे और दस हज़ार से ऊपर लोग अपनी जान गंवा चुके थे। <clears throat> और और एक भूकंप आया था गुजरात राज्य में दो हज़ार एक में, जब गुजरात के भुज में, जहाँ पे बीस हज़ार से अधिक लोग मारे गए थे। तो देखो भूकंप से कितनी बड़ी हानि होती है। इसीलिए जो अभी हमने देखा है कि भूकंप के दौरान हम लोग क्या कर सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है, गवर्नमेंट की तरफ से राहत सेंटर खोले जाते हैं। अगर आप घर में सेफ नहीं हो, आपको लगता है कि नहीं मैं यहाँ पे सेफ नहीं हूँ, तो आपको गवर्नमेंट के बनाए हुए राहत सेंटर में जाके रह रह सकते हैं। वहाँ के आपके वहाँ पे आपकी पूरी सावधानी बरतते हैं।
तो देखो, पहले हम लोगों ने एक आपदा के बारे में देखा जो है भूकंप। भूकंप यानी क्या? पृथ्वी की सतह हिलती है। क्यों हिलती है? पृथ्वी के अंदर कंपन निर्माण होता है, उन कंपनों से सतह हिलने लगती है और सतह हिलने के कारण सतह के ऊपर जो चीज़ें हैं, घर, बिल्डिंग, पेड़, खंबे, जो कुछ भी है वो उलट पुलट हो जाता है, गिर जाता है। अब हमारी दूसरी आपदा है वाइल्ड फायर, जंगल में आग लगना, जिसे दावानल भी कहते हैं। अब देखो, जंगल हमारे लिए क्यों उपयोगी है, सबसे पहले हम लोग वो जान लेते हैं कि अगर जंगल में आग लगती है तो इससे हमें फ़ायदा है कि नुकसान है। तो देखो, यहाँ पे बताया गया है भारत में वनों का सांस्कृतिक और आर्थिक महत्व है। देखो, हर पूजा में, घर में अगर शुभ कार्य है तो हमें आम आम के झाड़ की टहनियाँ या आम के पत्ते हमेशा, गणपति था अभी तो गणपति के डेकोरेशन में कोई कोई फूल पत्ते झाड़ वगैरह यूज करते हैं। गणपति के लिए फूलों का उपयोग होता है। ये फूल हमें कहाँ से मिलते हैं? पेड़ों से ही मिलते हैं। तो वैसे हमारी सांस्कृतिक और आर्थिक सांस्कृतिक और आर्थिक उसका महत्व है। आर्थिक यानी क्या? जैसे चंदन की लकड़ियाँ होती है, सागवान होता है, सागवान से फर्नीचर बनता है, तो उससे आर्थिक कमाई होती है। पृथ्वी पर जीने के लिए जंगलों का होना बेहद ज़रूरी है। इन्हीं की वजह से धरती पर बारिश और शुद्ध हवा मिलती है। देखो, पेड़ क्यों इम्पोर्टेंट है हमारे लिए? तो पेड़ क्या देता है हमें? शुद्ध हवा देता है। हम जो सांस लेते हैं, सांस लेने के लिए ऑक्सीजन बहुत ज़रूरी है और वो ऑक्सीजन हमें कौन देता है? पेड़ देता है, और वो भी फ्री में देता है, वो हमसे पैसे नहीं लेता है। तो हमें <clears throat> इतनी बड़ी चीज़ फ्री में मिलती है तो हमें पेड़ लगाने चाहिए। देखो, अगर हम लोग ऑक्सीजन नहीं लेंगे तो हमें सांस लेने में तकलीफ़ होगी, हम लोग मर सकते हैं, क्योंकि बिना ऑक्सीजन हम लोग ज़िंदा नहीं रह सकते। वो ऑक्सीजन हमें कौन दे रहा है? पेड़ दे रहा है। तो सोचो, पेड़ हमारे लिए कितना ज़रूरी है। दूसरी बात, वह बारिश भी देता है। अभी देखो, एक दो महीने पहले, एक महीने पहले न्यूज़ में दिखा रहे थे कि बम्बई में बीस टक्का पानी की कमी, मतलब सब जगह कम कमी कम पानी आएगा, बीस टक्का कम पानी आएगा। तो वो क्यों बता रहे थे? क्योंकि बम्बई शहर में जो तालाब से पानी आता है उस तालाब में पानी की कमी थी। और वो कमी क्यों थी? क्योंकि बारिश नहीं गिर रही थी।
लेकिन जैसे ही बारिश का गिरना स्टार्ट हुआ, तालाब जैसे ही भर गए, तुरंत पानी जैसे पहले आता था वैसे स्टार्ट स्टार्ट किया और कपाट बंद कर दी। तो उससे बारिश होती है, शुद्ध हवा मिलती है। और वैसे ही ज़रूरत की बात यह है कि जंगल कई जानवर और पक्षियों का घर है। जैसे अगर उनका घर ही जलाया जाएगा या जल जाएगा तो वे कहाँ पे रहेंगे? तो हमारे लिए वन इतने इम्पोर्टेंट है, झाड़ इतने इम्पोर्टेंट है कि वो हमारे, अगर वो नहीं होंगे तो हमें ऑक्सीजन की कमी होगी, जिससे प्रदूषण बहुत बढ़ेगा। अब देखो, जब जंगल में आग लगती है तो जंगल मतलब क्या एक दो पेड़ से नहीं बनता है, बहुत सारे पेड़ से जंगल बनता है। और अगर उसमें आग लगती है तो कैसा होगा? देखो कितने सारे पेड़ जल रहे हैं, जो हमें फ्री में ऑक्सीजन देते हैं वही जल रहे हैं। देखो यहाँ पे भी दिखाई दे रहा है, ये ऊपर हेलीकॉप्टर से शूटिंग किया है, जिससे हम देख सकते हैं कि कैसे जंगल जल रहे हैं। अब ये जो जंगल में आग है, ये आग कैसे लगती है इसके बारे में हम लोग जानेंगे। देखो दो यहाँ पे प्राणी भी दिखाई दे रहे हैं, उनका घर है और उनका घर ही जल रहा है, तो वो कहाँ पे जाएंगे? सबसे पहले जंगल में आग लगने के मुख्य तीन कारण होते हैं, ईंधन, ऑक्सीजन और गर्मी। अगर गर्मियों का मौसम है तो सूखा पड़ने पर ट्रेन के पहिए से निकली एक चिंगारी भी आग लगा सकती है। आपको पता है चिंगारी कैसे आ, लगती है? अगर दो पत्थर एक दूसरे पे घिसेंगे उससे भी चिंगारी निकलती है। और अगर ट्रेन जा रही है अपना, तो उस अगर ट्रेन के पहिए से भी चिंगारी निकलती है। और अगर उसी के बाजू में जंगल होगा तो उससे भी आग लग सकती है। इसके अलावा कभी-कभी आग प्राकृतिक रूप से लग जाती है। ये आग कैसे लगती है? ये आग ज़्यादा गर्मी की वजह से या फिर बिजली कड़कने से लगती है।
आ, देखो न्यूज़ में भी दिखाते हैं कि बारिश के टाइम अगर बिजली कड़कती है और वो अगर गिर गई किसी पेड़ पे तो वो पेड़ जल जाता है पूरा। तो ऐसे ही अगर बिजली जंगल के पेड़ों पर गिरी तो क्या होगा, एक पेड़ से आग दूसरे पेड़ तक तुरंत पहुंच जाएगी और ऐसे आग लगती है। देखो पहले हम लोगों ने देखा ये जो आग है ये कभी-कभी आ, और कभी-कभी क्या होता है, आ, इंसान के कारण भी लगती है और प्राकृतिक कारण से भी आग लगती है। अब ये जो जंगल में आग लगती है इस पे हमें कैसे काबू पाना है। जंगल को आग से बचाकर रखने से हमारा पूरा पर्यावरण सुरक्षित रहेगा। अगर आग ही नहीं लगेगी तो उससे निकलने वाला जो जहरीला धूर है वो वो नहीं निकलेगा, जिससे हमें सांस लेने में तकलीफ नहीं होगी और हमारे जंगल भी सुरक्षित रहेंगे, जिससे हमें बारिश मिलती है, हमें ऑक्सीजन मिलता है। तो इन सबको हमें अगर सुरक्षित रखना है तो हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले जंगल के इलाकों में बीच-बीच में खड्डे खोद देना चाहिए ताकि आग ज़्यादा न फैल सके। अगर खड्डे होंगे तो क्या होगा, आग आगे आगे नहीं बढ़ पाएगी। जंगल की आग बुझाना अत्यंत कठिन काम है। इसे अधिक स्टाफ और आधुनिक उपकरणों की सहायता से बुझाया जा सकता है। देखो ये आग नीचे चित्र में हमें दिखाई दे रही है, तो वो आग बुझाना इतना आसान काम नहीं है। उसके लिए आपके पास नए नए आधुनिक उपकरण चाहिए और उन उन उपकरण को चलाने के लिए आपके पास उतना स्टाफ भी चाहिए, तभी ये आग बुझ सकती है। हेलीकॉप्टर के ज़रिए पानी का छिड़काव करके जंगल की आग बुझाई जा सकती है। देखो यहाँ पे जंगल के ऊपर हेलीकॉप्टर दिखाई दे रहा है और उन वो क्या करते हैं, पानी का फवारा करते हैं ऊपर से ताकि आग काबू में आ सके। आ, पिछले साल अमेज़न के जंगलों में जहाँ पे पूरी दुनिया दुनिया को ऑक्सीजन मिलता है, वो अपनी पृथ्वी के फेफड़े कहा जाता है, क्योंकि वहाँ से लगभग साठ से सत्तर प्रतिशत ऑक्सीजन पूरी पृथ्वी को मिलता है। उन जंगलों में आग लगी थी और इतने वो घने जंगल है कि वो आग तीन से चार महीना वैसे ही, मतलब वो लोग कितनी कोशिश कर रहे थे आग बुझाने की, हेलीकॉप्टर से या फिर वो पानी के प, जो आ, हमारे यहाँ पे कैसे वो गाड़ी आती है उस गाड़ी से, उतनी कोशिश करने के बाद भी वो चार पाँच महीने तक आग को बुझा नहीं सके थे।
तो कितना बड़ा नुकसान हुआ था। हानिकारक धुएं से बचने के लिए अपने मुंह पर कपड़ा बांध लेना चाहिए। जब जंगल में आग लगेगी तो उससे धुआं उठेगा और वो धुआं अगर हमारे नाक में जाता है तो हमें दमे का आ, दमा महसूस होगा, हमें सांस लेने में तकलीफ होगी। तो उससे हमें क्या करना चाहिए? इसके लिए हमें अपने मुंह पर कपड़ा बांध लेना चाहिए। जंगल में आग पर निगरानी रखने के लिए पर्याप्त संख्या में कर्मचारी नियुक्त होने चाहिए। जैसे कि अगर जंगल में आग लगती भी है किसी गलती के कारण, तो वहाँ पे जो जानवर है उन जानवरों को जंगल से किसी सुरक्षित स्थान में पहुँचाने के लिए कर्मचारी अगर होंगे तो उनको पता होता है कि कौन से जानवर कहाँ पे है, तो वो आसानी से उन जानवरों को सुरक्षित स्थान पर पहुँचा सकते हैं। तो <clears throat> देखो बच्चों, आज हम लोगों ने दो प्रकार की प्राकृतिक आपदा के दो प्रकार देखे हैं। पहला तो ये है भूकंप और यह है दावानल। भूकंप में क्या होता है? ज़मीन फट जाती है। और दावानल में क्या होता है? जंगलों में आग लगती है। तो हमें देखो ये कोशिश करनी है कि जंगलों में आग नहीं लगनी चाहिए, और अगर लगती भी है, क्योंकि वो हमारे जंगल हमें प्राणवायु देता है, उनका जंगल यानी पेड़, पेड़ हमें प्राणवायु देता है, वो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। उससे बारिश भी गिरती है, तो बिना प्राणवायु के और बिना बारिश के हम लोग रह नहीं सकते। तो आज के जो टॉपिक थे, क्या वो आपको समझ में आए? अगर <clears throat> तो नेक्स्ट, अभी हम लोग नेक्स्ट हफ्ते मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ।